हेलो नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ सिंह और आप देख रहे हैं current affairs part by Adda247। दोस्तों, जब से ही ये कंफर्म हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप यूएस के नए प्रेसिडेंट होने वाले हैं, तब से ही आपने देखा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट रिएक्शंस हमें देखने को मिल रहे हैं। चाहे हम geopolitics लेवल पर बात कर लें, चाहे हम क्लाइमेट पार्टनरशिप से रिलेटेड बात कर लें, जो लीडर्स हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट देशों के लीडर्स हैं, उनके अलग अलग रिएक्शंस आ रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर जो भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने बहुत ही, उन्होंने तुरंत ही ट्वीट किया जैसे ये कंफर्म हो गया कि डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बनने वाले हैं। My dear friend, उन्होंने इस तरीके से ट्वीट किया, इंस्टाग्राम पर भी, ट्विटर पर भी। जो रशिया के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने भी अपना रिएक्शन दिया। साथ ही साथ जो फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर हैं, जो फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं मैक्रों, इमैनुअल मैक्रों, उन्होंने कहा कि अब जो है यूएस पर भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि ट्रंप की वापसी हो गई। तो डिफरेंट डिफरेंट रिएक्शंस हमें देखने को मिल रहे हैं जियोपॉलिटिकली भी, और साथ ही साथ जो यूएस के, जो यूएस की पॉपुलेशन है वहां भी बहुत डिफरेंट रिएक्शंस आ रहा है। जो, जिन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को वोट दिया था वो तो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, लेकिन कुछ सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी जो नहीं चाह रहे थे कि ट्रंप बने प्रेसिडेंट, उनका कहीं ना कहीं एक गुस्सा देखने को दिख रहा है। स्पेशली जो वुमेन है, यूएस की जो वुमेन है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खुश नहीं है, मेजॉरिटी जो वुमेन है। इस वजह से इंटरनेट पर, यूएस का जो इंटरनेट है वहां पर 4B movement ट्रेंड किया जा रहा है। वहां पे बोला जा रहा है कि क्योंकि अब डोनाल्ड ट्रंप की वापसी हो चुकी है, वो प्रेसिडेंट बनेंगे। और डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो उन्होंने इस बार जो कैंपेन किया था ना, वो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव किया था। चाहे हम इमिग्रेंट्स की बात कर लें, चाहे यूएस की इकॉनमी की बात कर लें, चाहे जो उनका स्टांस रहा हो डिफरेंट डिफरेंट जो क्राइसिस चल रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट कॉन्टिनेंट में, या फिर उनका जो हालांकि उन्होंने अबॉर्शन पर बहुत क्लियरली कुछ नहीं कहा कि वो इसके अगेंस्ट में या इसके फेवर में, लेकिन इनका जो पहला स्टांस रहा है वो ये रहा है कि अबॉर्शन के फेवर में नहीं रहते, यानी कि अबॉर्शन को बैन करने की बात करते हैं। इसी वजह से जो महिलाएं हैं यूएस सोसाइटी में, जो महिलाएं हैं उन्हें ये डर है कि ट्रंप अगर आएंगे तो जो अबॉर्शन का एक्सेस है, महिलाएं जो अबॉर्शन कराती हैं उसका जो एक्सेस है वो खत्म हो जाएगा, वो बैन कर दिया जाएगा। तो इस वजह से 4B movement जो कि साउथ कोरिया में शुरू हुआ था 2016-17 में, उसकी, उसको शुरू करने की बात की जा रही है यूएस में। और उसके तहत ये है कि जो महिलाएं हैं यूएस में वो मेन के साथ डेट नहीं करेंगी, कोई भी मैरिज में इन्वॉल्व नहीं होंगी, आ, किसी भी तरीके की चाइल्ड बर्थ में इन्वॉल्व नहीं होगी। जिससे क्या होगा, जिससे ये होगा कि ऑटोमेटिकली जो पॉपुलेशन है, जो पॉपुलेशन है, जो बर्थ रेट है वो डाउन, वो नीचे जाने लग जाएगी। और ये एक तरीके की रिएक्शन है क्योंकि जो स्टांस रहा है, जो स्टांस है डोनाल्ड ट्रंप का वो काफी ज्यादा अग्रेसिव है when it comes to abortion. तो इसी स्टांस के रिएक्शन में जो यूएस की वुमेन है उनका ये कहना है कि जो महिलाएं उनका ये कहना है क्योंकि अभी फ्यूचर हमें नहीं पता है, क्योंकि उन्हें, उन्होंने क्लियरली नहीं बोला इस बार कि अबॉर्शन बैन करेंगे कि नहीं करेंगे, लेकिन फ्यूचर नहीं पता है, लेकिन ये डर है, ये डर है कि डोनाल्ड ट्रंप इस तरीके की एक्टिविटीज कर सकते हैं, इस तरीके की लॉज ला सकते हैं। तो इस वजह से ये 4B movement की शुरुआत हो गई है। Trump re election sparks Interest in South Korea 4B movement among American women, no sex no babies, what is the 4B movement, sweeping internet after Donald Trump's win in 2024 US election. इस तरीके से ट्रेंड हो रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये 4B movement है क्या, ठीक है। कॉन्टेक्स्ट में आपको बता चुका हूं कि जो रिप्रोडक्टिव राइट्स है इसके फ्यूचर को लेके कहीं ना कहीं कंसर्न है। जो यूएस की वुमेन, उनका ये कहना है कि जो उनकी बॉडली ऑटोनॉमी है उस पर अगर उनका राइट नहीं रहेगा, ये इस चीज़ पर क्लैरिटी जब तक नहीं आएगी, इस वजह से इस मूवमेंट की शुरुआत हो रही है। तो अब समझते हैं ये 4B movement है क्या। इसकी शुरुआत हुई थी साल 2016 में साउथ कोरिया में, अग्रेसिव लेवल पर स्टार्ट हो गया था। इसका मतलब ये होता है जो 4B movement है ना, इसका मतलब है बाई। अगर हम कोरियन लैंग्वेज में जाएंगे तो ये बाई का मतलब है नो, ठीक है, नो। और इसमें जो फोर है वो फोर ये सिग्निफाई करता है आ, कि चार, जो चार इंपॉर्टेंट डेटिंग है उसको रिफ्यूज किया जाएगा, that is main के साथ डेटिंग, फिर sexual relationships with men, heterosexual marriage and child birth. तो ये चार जो हैं, ये जो बी है, बी सिग्निफाइज बाय, बाय का मतलब कोरियन लैंग्वेज में नो होता है, और चार जो है, ये चार ये बता रहा है कि ये चार रिफ्यूजल हैं इन चार रिफ्यूजल हैं इन स्टेजेस पर, इस वजह से इसका नाम 4B movement रखा गया है। ये एक तरीके से साउथ कोरिया में इस वजह से शुरू हुआ था क्योंकि पैट्रियार्की बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी, वॉयलेंस हो रहा था महिलाओं पर, तो इसके अगेंस्ट ये मूवमेंट शुरू हुआ था। और इसने 2010 से ये मूवमेंट धीरे धीरे आपका पकड़ना शुरू हो गया था इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पर, साउथ कोरिया में। लेकिन 2016 में एक इंसिडेंट हुआ जहां पर एक महिला की डेथ हो गई थी सियोल में, जो साउथ कोरिया की कैपिटल है, पब्लिक टॉयलेट में। उसके बाद ये मूवमेंट बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा था, बहुत ज़्यादा जो इन्वॉल्वमेंट हुआ था महिलाओं का साउथ कोरिया में, ये लोग इन्वॉल्व हुए थे, बड़े नंबर पर, बड़े लेवल पर इन्वॉल्व हुए थे। और ये इनका कहना था कि एक तरीके की रिएक्शन है पैट्रियार्की की, जब तक महिलाओं के अगेंस्ट वायलेंस कम नहीं होगा, जब तक महिलाओं के जो राइट्स हैं उन्हें सुरक्षित नहीं किया जाएगा, तब तक हम ना डेटिंग करेंगे, ना हम शादी करेंगे, ना ही हम चाइल्ड बर्थ करेंगे। और इसका अल्टी अल्टीमेटली इसका ऑब्जेक्टिव ये होगा कि जब चाइल्ड बर्थ नहीं होगी तो पॉपुलेशन नीचे जाने लग जाएगी, गो डाउन होने लग जाएगी और अपने आप ही जो यंग जनता है वो नहीं दिखेगी साउथ कोरिया में। तो ये ओवरऑल एक मूवमेंट था। अब यही सेम मूवमेंट की जो शुरुआत है ये आपकी ये आपका यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी हो रही है, होने वाली है, ऑलमोस्ट हो चुकी है। देखिए अभी ये क्लियर नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप का स्टांस क्या रहने वाला है, लेकिन जो जो पास्ट उनका स्टांस रहा है, जो उनके पास्ट बयान रहे हैं, उसको देखते हुए यूएस की जो महिलाएं हैं वो पूरी तरीके से इस 4B movement के शुरुआत करने की बात कर रही हैं। With women bodies constantly being policed and politicized, the bold 4B movement might be exactly what they need to create substantive change in the US, according to various women who are asking others to boycott men entirely over gender inequality in the country. ठीक है, और ये जो मूवमेंट है ना, ये ऐसे नहीं कि सड़कों पर शुरू हो गया है और प्ले कार्ड्स लेके लोग सब लोग निकल गए, ऐसा नहीं है। ये जो मूवमेंट है ये बेसिकली ऑनलाइन शुरू होता है, ठीक है। ऑनलाइन बहुत सी ट्वीट्स होते हैं, टिकटॉक है, इंस्टाग्राम है, टिकटॉक हालांकि इंडिया में बैन है लेकिन अभी बहुत सी कंट्रीज में बैन नहीं है, ठीक है। तो वहां पर जो महिलाएं हैं वो अपनी थॉट्स बताते हैं कि किस तरीके से ये ये सारी चीज़ें चल रही हैं, तो इसलिए हमें बॉयकॉट करना होगा। जैसे मैं आपको कुछ ट्वीट्स दिखाना चाहूँगा, ये जैसे ladies I am being so fair when I say this, it's time to close off your wombs to males, this election proves now more than ever that they hate us and hate us proudly, do not reward them. फिर इस तरीके से ट्वीट्स हैं और उसमें आप लाइक देख सकते देख सकते हैं 276.3 के, ठीक है। तो रीट्वीट्स भी हो रहे हैं और ये जो आ, ये जो ट्वीट्स किए जा रही है ये वायरल भी हो रहे हैं, ठीक है, वायरल भी हो रहे हैं। जैसे इंस्टाग्राम पे ये पोस्ट है, ladies we need to start considering the 4B movement like the women in South Korea and give America a severely sharp birth rate decline. मैंने आपसे कहा ना, अल्टीमेटली इस मूवमेंट का ऑब्जेक्टिव ये है कि बर्थ रेट जो है वो डिक्लाइन हो, ताकि ये जो पैट्रियार्की सोसाइटी है इनको रियलाइजेशन हो कि ये जो वॉयलेंस कर रहे हैं या ये जो राइट इनइक्वालिटी जो वुमेन या महिलाओं के अगेंस्ट महिलाओं के अगेंस्ट हो रही है, अगर ये सही नहीं होगा तो इसका रिपरकशन एज अ सोसाइटी कितना भयानक हो सकता है, ठीक है। No marriage, no child birth, no dating men, no sex with men, we can't let these men have the last laugh, we need to bite back. इस पे आप व्यूज देख सकते हो, ये इंस्टाग्राम पर है, ये 6 नवंबर यानी कि परसों का ये पोस्ट है, 5.4 मिलियन व्यूज है। तो इस वजह से मैं बता रहा हूं कि ये छोटा मोटा मूवमेंट नहीं है, ये बहुत बड़े लेवल पर अभी मूवमेंट स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। इस तरीके से लोग जो हैं टिकटॉक पर, पोस्ट पर इस तरीके से बोल रहे हैं कि 4B movement count me in, तो बहुत बड़े लेवल पर ये स्टार्ट होने वाला है। अगर डोनाल्ड ट्रंप आने वाले टाइम में अबॉर्शन जो एक्सेस, जो अबॉर्शन का एक्सेस है, अगर उसके अगेंस्ट कुछ हार्श पॉलिसीज लेके आते हैं तो ये समझ लीजिए कि ये जो 4B movement है ये बहुत बड़े लेवल पर यूएस में आपको देखने को मिला और हो सकता है कि इसका रिपरकशन फिर और कंट्रीज में भी देखने को मिले। तो अब ये डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज ही डिसाइड कर सक डिसाइड करेंगी कि ये जो 4B movement है इसका फ्यूचर क्या होने वाला है। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि जो डोनाल्ड ट्रंप है वो क्लाइमेट चेंज को नहीं मानते हैं और जैसे ही वो कंफर्म हो गए कि वो प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, उन्होंने जितने भी ये ग्रीन प्रोजेक्ट्स हैं उनको शट डाउन करने की बात कर दी है। तो इसी वजह से जैसे जैसे उनका टर्म करीब आता जाएगा, जब जैसे जैसे वो पॉलिसीज बनाते चले जाएंगे, इस तरीके की न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। तो अब इसका जो फ्यूचर है वो सिर्फ पॉलिसीज ही डिसाइड कर डिसाइड कर सकता है। बाकी आपकी क्या राय है 4B movement पे, अपनी राय कमेंट जरूर बताएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक्स करिएगा, कमेंट करिएगा और इस तरह की अपडेट्स आपको चैनल पे मिलती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस अच्छी लगती है तो शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करिए। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।